Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan, class seventh S S T P T two का सॉल्व क्वेश्चन पेपर हम देखने वाले हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ये होने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, Alvars were the worshippers of. तो अलवर्स लॉर्ड विष्णु की पूजा किया करते थे। तो नयनर्स किसकी करते थे, आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट है क्वेश्चन, इसका पीडीएफ आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्वेश्चन जो टू है, which are the form of media. इनमें से मीडिया के फॉर्म कौन-कौन से हैं? तो टीवी, रेडियो, न्यूज़पेपर, ये सारे के सारे मीडिया के फॉर्म्स होते हैं। नेक्स्ट है, which is the main source of income of media. तो मीडिया जो है ना वो एड्स से पैसा कमाता है सबसे ज़्यादा। Which has brought the world closer to us. तो टेलीविज़न से भाई हम पूरी दुनिया के बहुत ज़्यादा क्लोज आ चुके हैं। मैच द फॉलोइंग है, तो गढ़ जो है वो चौरासी, टांडा कारावान से आप मैच करेंगे, लेबरर पाइक होते थे। अब जो सिब सिंह जो है वो अहोम स्टेट से बिलोंग करते थे। रानी दुर्गावती गढ़ कटिंगा की थी। और क्लैन खेल से आप लोग मैच कर देंगे। अब वर्ड्स को डिफाइन करना है। हेगियोग्राफी, तो हेगियोग्राफी होता है राइटिंग लाइफ्स ऑफ सेंट्स। संतों के जीवन के बारे में जो लिखा जाता है उसको हम हेगियोग्राफी बोलते हैं। सेंसरशिप का मतलब होता है power of government to disallow media from publishing certain stories. मतलब कुछ स्टोरीज़ को मना कर देती है या कुछ न्यूज़ आइटम्स को सरकार कहती है कि भाई ये नहीं छापा जाएगा या फिर ये नहीं दिखाया जाएगा, तो इसी को हम लोग सेंसरशिप बोलते हैं। ब्रॉडकास्ट का मतलब होता है टीवी और radio programme that is widely transmitted. तो ब्रॉडकास्ट करने का मतलब जब टीवी रेडियो कहीं पर भी देख रहे हैं वो ब्रॉडकास्ट होता है। लाइफस्टाइल जो आप जीवन शैली जो आपकी है ना, जो आप जी रहे हैं, typical way of life of an individual group and culture, वो जो आपकी लाइफ चल रही है वही आपका लाइफस्टाइल है। नेक्स्ट है tribal societies had a rich oral tradition. तो बिल्कुल सही बात है, ट्राइबल सोसाइटीज़ में कहानियों के, कहानियों से गाने गा करके इस तरीके से बहुत सारी अपनी जो है नॉलेज ट्रांसफ़र की जाती है। Shifting cultivation agriculture system practised by most of the Gonds, बिल्कुल सही बात है, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर फॉलो किया जाता था गोंड्स के द्वारा। Advertising a product cost a lot of money, बिल्कुल सही बात है, एडवर्टाइज करने में काफ़ी पैसा लगता है। Sib Singh was the important ruler किसके थे? अहोम स्टेट के थे, ये हमने स्टार्टिंग में भी देखा था। शंकर जो थे उन्होंने अद्वैत, मतलब दो नहीं है एक ही है, अद्वैत के सिद्धांत को फॉलो किया था, प्रसार किया था। असर्शन रीजन है, असर्शन है सूफीज वर मुस्लिम मिस्टिक, तो बिल्कुल सही बात है। They rejected outwardly religiosity and emphasized love and devotion to God and compassion toward fellow human beings. तो उन्होंने कहा कि भाई बाहर से दिखावा नहीं करना है कि ये है भगवान, अंदर से मतलब आपको भक्त बनना है ईश्वर का। तो दोनों की दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। तो बोथ एजर्शन एंड रीजन सही है और जो रीज़न है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है एजर्शन का, बिल्कुल सही बात ये है। नेक्स्ट देखो कि मीडिया जो है वो प्लूरल फॉर्म है मीडियम का। ये डिस्क्राइब करता है कई सारे वेज जिससे हम सोसाइटी के साथ कम्युनिकेट करते हैं। तो बिल्कुल सही बात है, हम सोसाइटी से कम्युनिकेट करते हैं, जैसे कि मैं आपसे कम्युनिकेट कर रही हूँ थ्रू यूट्यूब, तो ये भी एक मीडिया ही है। Media also plays important role in setting agenda, बिल्कुल सही बात है। आप मीडिया में जो पूरे दिन देख रहे होते हैं, आपके दिमाग में भी वही चीज़ें छपती हैं, सरकार से भी फिर आप वही डिमांड करते हैं। नेक्स्ट है, दोनों बातें सही हैं बट करेक्ट एक्सप्लेनेशन इसका ये नहीं हम मान सकते। तो आगे देखते हैं, write any one product name, jeans product name है और ब्रांड लिवाइस आप कह सकते हैं। अब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है कि what were the major teachings of Baba Guru Nanak Dev. तो मेजर टीचिंग्स थी कि गॉड एक है, गॉड फॉर्मलेस है, हर तरफ गॉड है, गॉड एटर्नल है और गॉड की हमें बात माननी चाहिए, गॉड मर्सीफुल हैं, गॉड ग्रेट हैं और उन्होंने जातिवाद और है ना को बिल्कुल नकारा था और भक्ति ट्रेडिशन को फॉलो किया था। नेक्स्ट है, यहाँ पे वाई नहीं आएगा, what kind, ठीक है, वाई की जगह आप लोग यहाँ पर वॉट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर लिखेंगे what kind of exchange took place between nomadic pastoralist and settled agriculturist. तो इसका आंसर है the nomadic pastoralist exchange wool, ghee etcetera with settled agriculturist for grain, cloth, utensil यानी कि बर्तन और अदर प्रोडक्ट्स के बदले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in what way media play an important role in a democracy. तो डेमोक्रेसी में मीडिया कैसा रोल प्ले करता है? तो देखो इसका आंसर है कि media play an important role in democracy in the following ways. They make the masses know about certain issues, है ना, न्यूज़ देखते हैं हम लोग, हमें पता लगता है कि देश में क्या चल रहा है। They propagate the policies and programme of government, government की पॉलिसीज़ के बारे में, गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स के बारे में भी हमें पता लगता है। They also criticise the unpopular policies and programmes of government, तो जो ख़राब पॉलिसीज़ होती हैं उनको भी क्रिटिसाइज़ किया जाता है मीडिया में। They help in forming opinion of the masses, तो मासेस की ओपिनियन फॉर्म करने में बहुत बड़ा रोल होता है मीडिया का। They also report various crimes and mishappenings, मतलब क्राइम, मिस हैपनिंग्स या बुरी चीज़ों को भी रिपोर्ट करते हैं। Media also announce the opinion of public about certain issues, तो लोगों का क्या ओपिनियन है ये भी मीडिया में दिखाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you understand by word brand brand word से आप क्या समझते हो? List two reason why building brand is central to advertising तो ब्रांड बिल्डिंग करना एडवर्टाइजिंग की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? तो ब्रांड क्या होता है? सबसे पहले तो ये देखते हैं। Brand it means stamping a product with a particular name और sign in order to differentiate it from other products in the market तो भाई आपने प्यूमा का जूता खरीदा तो उसमें प्यूमा का लोगो होता है है ना? तो वही ब्रांड है। कोई भी अगर आपने कपड़ा खरीदा है, उस पर कोई नाम लिखा हुआ है तो यानी कि वो अपनी ब्रांडिंग कर रहा है, वो बता रहा है कि ये कपड़ा इस कंपनी का है। अब रीज़न क्या है? तो क्यों ब्रांड बनाए जाते हैं? It creates positive image of the product in the eyes of consumer and compel them to buy it. तो भाई अच्छा है अच्छा है अच्छा है, इतना अच्छा है, आप इतने अच्छे लगोगे, इस तरीके की चीज़ें आपके माइंड में जनरेट की जाती हैं और आपको कंपेल किया जाता है ख़रीदने के लिए। It differentiate the product from the local और other competitive products in the market. तो बाकी प्रोडक्ट से डिफ्रेंशिएट करने के लिए भी अपना लोगो लगाते हैं ब्रांड्स। नेक्स्ट देखिए, describe the belief and practices of Nathpanthi Siddhi and Yogi. तो इसमें आंसर है the Nathpanthi Siddhi and Yogi believed in the renunciation of the world, कि भाई दुनिया को मतलब थोड़ा त्यागना है और मुक्ति पानी है। For them the path of salvation lay in meditating on the formless ultimate reality. They stressed on intense training of the mind and body through yogasana, breathing exercise and meditation. Next देखिए जो क्वेश्चन आता है वो आता है write down your own experience how advertisement affect you. तो देखो एडवर्टाइजमेंट से आपकी लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ता है। आप, मैंने जैसे आपको प्यूमा के जूते के बारे में बोला, आप सपोज करो कि आपका ना बहुत टाइम से ना एक साइकिल लेने का मन कर रहा है, या फिर कई बार तो ऐसा होता है कि हमें कुछ लेने का ही मन नहीं होता, जब हम ऐड देखते हैं उसके बाद हमें लगता है कि हमें ये चीज़ लेनी चाहिए। तो सपोज़ करो कि आपने ना फ्रूटी का ऐड देखा, आप कुछ नहीं सोच रहे थे, आपको फ्रूटी पीने का बिल्कुल मन नहीं था, बट आपने ऐड देखा, आपने तीन चार बार, तीन कई कई बार वो ऐड देख लिया, अब आपका फ्रूटी पीने का मन कर जाएगा। तो इस तरीके से आप कोई भी अपना एक्सपीरियंस बता सकते हैं कि ऐसा होता है, हम पे इम्पैक्ट पड़ता है। तो ये पूरा QUESTION PAPER था। वीडियो पसंद आया तो like share subscribe. Thank you.